नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की Inside Story के साथ मैं हूँ भविष्य त्यागी। आज इस Inside Story में हम बात करेंगे rajasthanbjp की। rajasthanbjp के तमाम नेता या तमाम धड़े अब एक रूपता में नजर आ रहे हैं, यानी कि एकजुट नजर आ रहे हैं, एक लाइन में नजर आ रहे हैं। ऐसा कैसे हुआ? बीजेपी आलाकमान ने कोशिश की, केंद्रीय नेतृत्व ने कोशिश की कि किसी को प्रमोट कर दिया जाए, किसी को एडजस्ट कर दिया जाए और किसी को खुश कर दिया जाए। यह फॉर्मूला अपनाया गया, लेकिन इस फॉर्मूले के साथ-साथ जातीय समीकरणों को साधने की कोशिश भी की गई। लेकिन वाकई राजनीति में कहा जाता है कि जो दिखता है वो नहीं होता और जो दिखाने की कोशिश की जाती है उसकी अगर परतें पलटी जाए तो उसके पीछे क्या है, या समझने की कोशिश करेंगे। वाकई बीजेपी एकजुट हो गई है क्या? वाकई टीम मोदी एक्शन में है और राजस्थान के सभी बीजेपी में जो धड़े थे वो एक लाइन में आ गए हैं क्या? लेकिन उससे पहले देखिए, कांग्रेस के भीतर भी गुटबाजी है और वो पूरी तरह से सतह पर सबके सामने है। हालाँकि कभी-कभी लगता है कि राजस्थान कांग्रेस में सब कुछ शांत है, लेकिन रह रहकर वो सियासी तलवारें हर दूसरे दिन खुली जाती हैं, निकल जाती हैं, वो तलवारें जो हैं, अ, खींच ली जाती हैं। जैसा हाल ही में हमने देखा कि रामलाल जाट किस तरह से sachinpilot पर अप्रत्यक्ष तौर पर आरोप लगाते हुए नजर आए, उनको इशारों इशारों में दोगला तक कह दिया। इसके जवाब में पायलट गुट के मंत्री हेमाराम चौ-, चौधरी ने भी जवाब दिया, पलटवार किया। उन्होंने कहा, देखिए ये लोग तो वो हैं जो साजिश कर रहे हैं, sachinpilot कांग्रेस में ना ही रहे, इस तरह की साजिश sachinpilot के खिलाफ कर रहे हैं। तो चलिए इस पूरे मामले पर भी हमारी नजरें टिकी रहेंगी, इसमें क्या कुछ आगे अपडेट्स आएँगे वो आपको बताएँगे। हर खबर पर, हर एक घटनाक्रम पर नजर होगी। लेकिन अब बात बीजेपी की, जो मैंने कहा बीजेपी को लेकर तीन सवाल सबसे बड़े खड़े हो रहे हैं। पहला, क्योंकि बीजेपी ने जो ये त्रिगुट बनाया है, त्रिगुट क्या है ये आपको पहले समझा देते हैं। दरअसल प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर सीपी जोशी की नियुक्ति, नेता प्रतिपक्ष पद पर भी फैसला लिया गया, वहां पर राजेंद्र राठौर को बैठाया गया, उनको प्रमोट किया गया। पहले उपनेता प्रतिपक्ष थे, अब नेता प्रतिपक्ष बना दिया, क्योंकि गुलाबचंद कटारिया साहब को असम का राज्यपाल बनाया गया है, तो अब उनकी जगह राजेंद्र राठौर। सवाल उठ रहा था satish poonia को लेकर भी, क्योंकि satish poonia से जब त-, जब प्रदेश अध्यक्ष पद का दायित्व या वो पदभार वापस लिया गया तो एक समुदाय विशेष में, एक वर्ग विशेष में थोड़ी नाराजगी थी, वो एडजस्टमेंट भी करनी थी कहीं, तो उपनेता प्रतिपक्ष के तौर पर satish poonia साहब का एडजस्टमेंट जो है वो कर दिया गया।
अब जातीय समीकरणों को समझने की कोशिश करें तो ये सब लोग जानते हैं कि देखिए ब्राह्मण चेहरा है सीपी जोशी, आ, तो ब्राह्मण समुदाय, ब्राह्मण वर्ग को साधने की कोशिश, राठौड़ साहब राजपूत समाज को आ, आ, सियासी तौर पर टारगेट करने की कोशिश कि वो वोट बैंक भी बीजेपी के खाते में रहे। तीसरा पुनिया साहब जाट वोट बैंक, तो ये एक त्रिगुट बन गया है जो तीनों मुख्य जो वर्ग हैं इनको साध लिया जाए, ये एक सवाल है। लेकिन क्या उस पैरामीटर पर यह त्रिगुट वाकई प्रभावी होगा? चुनावों में भी इसका असर दिखेगा क्या? क्योंकि ब्राह्मण महापंचायत भी हुई, हमने देखा मौजूदा वक्त में हर एक वर्ग विशेष की महापंचायत महासम्मेलन होते देखे गए। जाट महासम्मेलन, ब्राह्मण महासम्मेलन, राजपूत महासम्मेलन, एसटी एससी एसटी वर्ग के सम्मेलन भी हुए। तो हर वर्ग क्योंकि राजनीतिक प्रतिनिधित्व उस हिसाब से चाहता है, इसलिए अपना प्रभाव भी दिखाने की कोशिश करता है। खैर, पहला, क्या वो जातीय समीकरण चुनावी तौर पर साध लिए जाएंगे, चुनावों में उसका असर दिखेगा क्या? पहला सवाल यह है। यह समझना पड़ेगा कि कौन सा नेता जो इस त्रिगुट में शामिल है वो अपने अपने समाज में कितना प्रभाव रखते हैं, वो तो आने वाला वक्त बताएगा। दूसरा सवाल एकजुटता को लेकर। एकजुटता को लेकर एक बड़ा सवाल इसलिए भी है क्योंकि देखिए, हालांकि अब राजेंद्र राठौर उनको नेता प्रतिपक्ष बनाया गया तो देखिए मुलाकातें हुई, vasundhara raje से भी मुलाकात हुई, satish poonia, तमाम वो तस्वीरें सामने आई और सबके हंसते खेलते चेहरे सामने आए, खिलखिलाते चेहरे सामने आए, जैसे कोई गिला शिकवा ना हो। लेकिन वाकई कोई गिला शिकवा है या नहीं, ये तो इस बात पर तय करेगा कि किसकी भूमिका किस तरह से आगे बढ़ रही है। अब देखिए, हम टीम मोदी की बात कर रहे हैं, satish poonia साहब को भी एडजस्ट किया गया है और satish poonia और vasundhara raje की अदावत, उनके बीच की खींचतान किसी से छिपी नहीं है। तो ऐसे में satish poonia साहब के एडजस्टमेंट से वाकई क्या vasundhara raje खुश हैं? क्योंकि ये कहा जा रहा था कि vasundhara raje जी के प्रभाव में ही satish poonia साहब को साइडलाइन किया गया, लेकिन फिर वो एक बार मेन फ्रेम में आते दिखाई दे रहे हैं। लेकिन चुनावों में किस तरह की भूमिका satish poonia निभाएंगे ये भी देखना होगा। अब राजेंद्र राठौर की हम बात कर रहे हैं, उन्होंने मीडिया में आकर कहा, अपना नेता प्रतिपक्ष उन्हें बनाए जाने के बाद मीडिया से उन्होंने जो बात की, उन्होंने कहा देखिए मेरे नाम का प्रस्ताव का अनुमोदन तो राजे जी ने किया, इसके लिए उनका धन्यवाद भी उन्होंने किया है। लेकिन सवाल गुटबाजी का इसलिए क्योंकि अब जो खींचतान आगे बढ़ेगी वो वापस से, क्योंकि satish poonia साहब और उनके समर्थक वर्ग जो है, उनके साथ जुड़े जो कार्यकर्ता हैं, उनकी भी महत्वाकांक्षाएं हैं और उसको, उनके विश्वास को कायम रखने के लिए satish poonia साहब अपनी भूमिका आगे पार्टी में कैसे तय करते हैं यह आने वाला वक्त बताएगा। तीसरा सबसे बड़ा सवाल यह गुटबाजी को लेकर भी है और तीसरा सवाल vasundhara raje को लेकर, उनकी आगे क्या भूमिका होगी।
मैंने जैसे पहले कहा कि तमाम तस्वीरें आई, सब नेता एक साथ दिखाई दिए, फोटो खिंचाए, साथ में हंसते हुए नजर आए, साथ में एक दूसरे को धन्यवाद देते हुए नजर आए सामने, लेकिन ये मुस्कुराहट के पीछे जो सवाल छिपे हैं, दरअसल ऐसा कहा जा रहा था ना कि नेता प्रतिपक्ष का जो पद है वो vasundhara raje को भी ऑफर किया गया था, लेकिन vasundhara raje जी ने यह ऑफर स्वीकार नहीं किया। और सीएम पद को लेकर जो दावेदारी है, सालासर बालाजी धाम में किस तरह से कार्यक्रम करके सालासर में vasundhara raje जी ने दिखाई थी अपनी ताकत, वो सब जानते हैं। तो अब किसी तरह से क्या vasundhara raje पार्टी की तरफ से ऑब्लाइज नहीं होना चाहती? सीएम पद की दावेदारी को लेकर जो पॉइंट्स vasundhara raje जी के हैं, क्या वो उनको कम होने नहीं देना चाहती? वो ही नहीं दिखाना चाहती कि देखिए पार्टी की तरफ से उनको पहले ऑब्लाइज कर दिया गया, तो जब सीएम बनाने की बारी आए तब वो पॉइंट्स उनके कहीं कम हों। क्योंकि बात तो ये भी है, एक तरफ हम जैसा कह रहे हैं कि टीम मोदी एक्टिव हो गई है, अब इस मोदी टीम में vasundhara raje किस पायदान पर खड़ी हैं यह अभी साफ नहीं हुआ। अभी यह भी कहा जा रहा था कि कोई भूमिका दे दी जाएगी, जैसा मैंने जिक्र किया नेता प्रतिपक्ष का पद भी ऑफर किया गया, सूत्र जो बता रहे हैं। यह भी खबरें आई कि चुनाव संचालन समिति का अध्यक्ष उनको बना दिया जाएगा। हालांकि अभी इस पर आगे फैसला हो सकता है, लेकिन देखना होगा कौन सा पद vasundhara raje को दिया जाएगा और उनकी भूमिका आगे क्या होगी। तो इन्हीं सब सवालों को लेकर यह Inside Story इस बात पर है कि बीजेपी क्या वाकई एकजुट नजर तो आ रही है, लेकिन पर्दे के पीछे क्या एकजुटता उसी तरह से है? हर एक सवाल का जवाब जो है वो आने वाले वक्त में मिलेगा। बीजेपी के भीतर भी जो सियासी घटनाक्रम आगे बढ़ेगा उसी हिसाब से इन सवालों के जवाब मिलते चले जाएंगे। लेकिन vasundhara raje की मुस्कुराहट के पीछे वाकई कितने सवाल छुपे हैं यह अभी हम भी नहीं जानते। लेकिन vasundhara raje का कद क्या है मौजूदा समय में, इसको लेकर एक संशय है। इसी संशय और सवाल के साथ आज इस Inside Story में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप भी इस मसले पर अपनी कोई बात कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, बेझिझक अपनी बात रखिए। कोई सवाल आप पूछना चाहते हैं तो वो भी पूछिए। और राजस्थान से जुड़ी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए TV9Rajasthan को। हमारे फेसबुक और इंस्टा पेज को भी फॉलो करना ना भूलें। नमस्कार।